Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम लोग यहाँ पर बात करेंगे एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट की। यह वही पॉइंट है जिसकी वजह से यह एग्ज़ाम जो Departmental Exam पिछले छः साल से पेंडिंग है। साथ ही 2017 में जो एग्ज़ाम हुआ है वो कंट्रोवर्सी में है और 2018 में जो एग्ज़ाम हुआ है उसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। इस पॉइंट पर चलने से पहले मैं आपको दो बात यहाँ पर और बता देना चाहता हूँ कि कुछ ही दिन पहले, एक दो दिन पहले जो एसएससी का Departmental Exam जो जेएसए एलडीसी के लिए है उसका नोटिफिकेशन आया है, दो नोटिफिकेशन आया है, उसमें चार साल के एग्ज़ाम को कवर किया गया है। जैसा कि आप जानते भी हैं कि यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जो आया है जिसमें 2019 और 2022 के एग्ज़ाम को कवर अप किया गया है और दूसरी नोटिफिकेशन में 2021 और 2022 के, मतलब चार साल का एग्ज़ाम आपको एक साथ दो बैच में दो टाइम पर आपको लिया जाएगा और उसका दो रिजल्ट भी आएंगे। रिजल्ट में कोई गड़बड़ी ना हो, रिजल्ट के आने के बाद कोई कंट्रोवर्सी ना हो, जिसके वजह से इस पॉइंट को इस बार जोड़ा गया है। और यह पॉइंट क्या है जिसे हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। आपकी स्क्रीन पर जो अभी आप देख रहे हैं यही वह पॉइंट है जिसकी वजह से ये सारी कहानी चल रही है। ये जितनी ही पेंडिंग हुआ है एग्जाम आज तक नहीं हो पाया है पिछले छः साल से, उसकी रीज़न यही पॉइंट है। साथ ही जो सत्रह का एग्जाम कंट्रोवर्सी में, इसका भी रीज़न यही पॉइंट है, जिसे इस बार क्लियरिफाई कर दिया गया है। ठीक है, इसमें साफ साफ बता दिया गया है। और नेक्स्ट जो इक्कीस और बाईस के लिए नोटिफिकेशन दिया गया है उसमें इस पॉइंट को भी क्लियर किया गया है। क्या पॉइंट है और दोनों में क्या है, दोनों ही नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाऊंगा। और इससे पहले एक चीज़ और जाना है आप कि यदि इस टाइप इस एसएससी के द्वारा जो जेएसए एलडीसी के लिए Departmental Exam हो रहा है उसकी जो नोटिफिकेशन दिया उसकी फुल इन्फॉर्मेशन पूरी वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, कल ही अपलोड किए हैं। यदि आप उसे नहीं देखें तो उसे एक बार ज़रूर जाकर देखें। इसका लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट्स बॉक्स में मैं अपलोड कर दूंगा। चलिए देखते हैं पॉइंट क्या है। देखिए इसमें लिखा है candidate should clearly understand that this is a competitive not and not a qualifying exam. कहने का मतलब इसका यह है कि कैंडिडेट को बताना चाहता है कि यह जो आप एग्जाम दे रहे हैं यह कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, not a qualifying exam. यह ऐसा एग्जाम नहीं है कि इसमें जो मिनिमम मार्क्स है उसे आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपका प्रमोशन हो जाएगा या आपकी नई जॉब आय हो जाएगी, ऐसा नहीं है। यह पूरी तरह से कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, आपको उसमें फाइट करना है दूसरों से। यदि मान लेते हैं कि तीस सीट है तो आपको अपनी रैंक इस तीस सीट के बराबर लाना है। यदि या सौ मार्क्स में से मान लेते हैं सत्तर पर इसका सिलेक्शन होता है तो सत्तर आपको लाना है। क्वालिफाइंग मार्क मान लेते हैं तीस है तो सिर्फ तीस लाने से आप क्वालिफाई नहीं कर जाएंगे, इसके लिए एलिजिबल नहीं हो जाएंगे अपने प्रमोशन के लिए।
आप समझ गए होंगे। इसमें यही चीज़ 2017 में जो 17 के एग्जाम के लिए जो नोटिफिकेशन आया था इसमें यह नहीं मेंशन था। सिर्फ इस पॉइंट ना होने की वजह से स्टूडेंट्स ये मान के बैठ गए कि पहले की पहले ओनली क्वालिफाइंग मार्क्स के आधार पर क्वालिफाई कर दिए जाते थे, लोग प्रमोट हो जाते थे। पहले ऐसा था कि स्टूडेंट्स पढ़े लिखे कम होते थे, कि जैसे कि आप जानते हैं कि एमटीएस जो टेंथ लेवल का है, पहले वो टेंथ लेवल के भी नहीं थे, उसमें एट्थ पास फिफ्थ पास या कुछ इस तरह से लोग जो है सब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर भर्ती होते, धीरे धीरे उसमें परमानेंट हो जाते थे। जब वो परमानेंट हो जाते थे तो अपने प्रमोशन की दावा करते थे। तो उसके लिए गवर्नमेंट ने उससे इन्होंने एक क्राइटेरिया रख दिया, आप टेंथ पास हो जाइए फिर इस एग्जाम में अपीयर होइए। उन्होंने क्या किया, टेंथ पास हो गया। बहुत सारे जो स्टाफ थे उन्होंने टेंथ तो पास कर लिए, लेकिन एक मतलब आप सभी समझ सकते हैं ये किसी न किसी बोर्ड से किसी तरह से टेंथ तो पास किया, लेकिन इतनी एलिजिबिलिटी नहीं थी कि वो इस टाइप के एग्जाम को फाइट कर सके। तो बड़ा ही नॉमिनल एग्जाम होता था जिसमें क्वालिफाइंग मार्क तीस मार्क्स होते थे, उससे उसे सिर्फ क्वालिफाई करना था। वो उसमें भी बहुत सारे स्टाफ क्वालिफाई नहीं कर पाते थे, जैसे कि आप देखे भी होंगे पुराने टाइम के जो एमडीएस होंगे उनको, ठीक है। तो जो क्वालिफाई कर जाते थे वो सबकी नौकरी हो जाती, मतलब प्रमोशन हो जाती थी। लेकिन अब क्या हुआ कि पढ़े लिखे स्टाफ यहाँ आने लगे हैं, जनरली ग्रेजुएट तो आते ही आते हैं, तो उन लोग वेल एडुकेटेड है, जिसकी वजह से उन्होंने फाइट करने लगते हैं। वो तीस मार्क उसके लिए तो बड़ा आसान है, थोड़ा पेपर डिफिकल्ट भी हो तब भी वो तीस मार्क आसानी से ले आते हैं। सौ में से कम से कम अस्सी से नब्बे स्टूडेंट वो तीस आसानी से ले आएंगे, डिफिकल्ट पेपर में भी आसान हो तो, तो कह ही नहीं सकते हैं कुछ। तो इसलिए सत्रह में उन्होंने यही गलती किया था, ये पॉइंट ऐड नहीं किए थे नोटिफिकेशन में, और जिसके वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स ये तीस मार्क्स लेकर के क्वालिफाई कर गए। और उन लोगों का कहना था मुझे प्रमोट कीजिए। प्रमोट वहाँ पर सीट लगभग तीस के ही आसपास था, तीस से थोड़ा कम ही था, तीस तीस जो स्टाफ थे उनका तो प्रमोशन हो गया, बाद बाकी जो नीचे का बच गए क्वालिफाई वाले वो सब फाइट करने लग गए। उन्होंने कोर्ट चले गए हैं, जिसकी आप भी कोर्ट में केस चल ही रही है सत्रह से अब तक। तो ये नोटिस में यहाँ पर तो कैपिटल और बोल्ड करके यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बोल्ड में लिख दिया है। सेम यही चीज़ उन्होंने नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन आया उनमें भी दिया है, लेकिन थोड़ा सा उन्होंने एक चेंजिंग किया जिसके वजह से नज़र ना पड़े किसी को, ठीक है। देख लेते हैं नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन, ये देख चुके हैं आप, ये नोटिफिकेशन जो है हमारा दो हज़ार उन्नीस और बीस वाली है ये, और हम इक्कीस और बाईस वाली नोटिफिकेशन में दिखाते हैं यहाँ पर उन्होंने क्या चेंजिंग किया है। आपके सामने जो यह नोटिस है, यह जो है सो दो हज़ार इक्कीस बाईस का जो डिपार्टमेंटल एग्जाम है उनका नोटिफिकेशन का यह कटा हुआ पार्ट है, जहां आप देख सकते हैं यही अट्ठाईस नंबर पॉइंट वहाँ भी था, अट्ठाईस नंबर पॉइंट यहाँ भी है। लेकिन जिस तरह से पिछले दो हज़ार उन्नीस बीस वाले में उन्होंने इस लाइन को बोल्ड करके देख रखा था, इसको यहाँ से हाईलाइट नहीं किए हैं।
जिस तरह से हाईलाइटेड था, तो जिसके बस उस पर भी ध्यान लोग को नहीं जाएगा। लेकिन याद रखिए इन पॉइंट में भी सेम वही point same to line to line upload कर रखे हैं, इसलिए कंफ्यूज नहीं हुआ, दोनों ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। इसमें भी लिखा है candidate should clearly understand that this is a competitive and not a qualifying exam. यहाँ भी उन्होंने साफ साफ इस बात का जिक्र कर रहा है कि यह एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, क्वालिफाइंग एग्जाम नहीं है। तो आप कुछ लोगों का अभी भी कंट्रोवर्सी था कि फिर से एग्जाम होगा, फिर से कंट्रोवर्सी में फंस जाएंगे। जो ये एग्जाम हो रहा है 2019-20 वाली और 20-21 वाली, इस यह एग्ज़ाम भी टाइम पर होगा और उसका रिजल्ट भी टाइम पर आएगा। वो यह किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं जाने वाली, किसी कोर्ट केस का इफेक्ट इनके ऊपर नहीं पड़ने वाला है। सत्रह अठारह सत्रह वाले एग्ज़ाम जो कोर्ट केस में फंसा हुआ है, उस जिसके वजह से अठारह वाले एग्ज़ाम का रिजल्ट नहीं आ रहा है, ये दोनों ही प्रोसेस इस एग्ज़ाम के ऊपर फॉलो नहीं होगा। इसका एग्ज़ाम भी टाइम पर होगा और उसका रिजल्ट भी टाइम पर आएगा। मेन इंपॉर्टेंट बात यहाँ ये है, ये लिख करके यह अपनी पूरी तरह से अपना पल्ला झाड़ लिया है, किसी तरह कोई कंट्रोवर्सी में उसे ना फंसाएं। अब आप समझ गए होंगे कि इस एग्ज़ाम में यदि आप पास करते हैं, क्वालिफाई करते हैं, तो आपकी प्रमोशन पक्की है और टाइम से हो जाएंगे, जस्ट एग्ज़ाम के कुछ ही दिन बाद हो जाएंगे, क्योंकि टाइम से उनका रिजल्ट आना निश्चित है। और यदि इस नोटिफिकेशन के बारे में, इस एग्ज़ाम के बारे में यदि पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं, चाहते हैं कि पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिले, तो इसका वीडियो पहले से अपलोड है, उसे आप जाकर देखें। इस वीडियो का जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट्स बॉक्स में दे देता हूं, जहां से आप क्लिक करके उसे देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा इस फॉर्म को फिल कैसे करना है, पहले उसे रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, आफ्टर रजिस्ट्रेशन उस फॉर्म को फिल कैसे करना है, यह हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा। जस्ट अभी आपको एक घंटे बाद हम उसे अपलोड करेंगे। और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, और इस चैनल पर आप नए हैं, अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।